Hello students, welcome back to our channel. कभी आसमान में बिजली देखी है और सोचा है कि यह कितना पावरफुल है? पुराने जमाने में लोग वो ये सब देखते थे, सोचते थे और हैरान होते थे। ग्रीक लोगों ने देखा कि जब एम्बर को फर से रगड़ते हैं तो वो छोटी चीजों को अपनी तरफ खींचने लगता है। आज हम इस फोर्स को स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं, लेकिन यह बस एक क्यूरियोसिटी नहीं थी। यह इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को समझने की दिशा में पहला कदम था। इस जर्नी ने हमारी दुनिया को ऐसे रोशन किया जिसकी उन्होंने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। और यकीन मानिए, दुनिया अपनी सबसे बड़ी सीक्रेट्स उन्हीं चीजों में छुपा कर रखती है जिन्हें हम अभी तक समझ नहीं पाए हैं। अब चलते हैं 19वीं सदी में। एक Scottish physicist James Clerk Maxwell आते हैं। वो बहुत बड़े जीनियस थे। मैक्सवेल ने फैराडे, गॉस, एम्पीयर और दूसरे साइंटिस्ट का काम देखा। वो सब इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म को एक्सप्लोर कर रहे थे। मैक्सवेल को कुछ अद्भुत समझ आया। ये अलग-अलग फोर्सेस नहीं थीं, ये दोनों एक दूसरे से जुड़ी हुई थीं। 1865 में उन्होंने अपने इक्वेशंस पब्लिश किए। इन इक्वेशंस ने सब कुछ बदल दिया। मैक्सवेल के इक्वेशंस ने Electromagnetic waves होने का प्रेडिक्शन दिया। ये waves light की स्पीड से ट्रैवल करती है। उन्हें एहसास हुआ कि लाइट खुद एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। यह physics में एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन था। अब बात करते हैं विलियम हर्शल की। 1800 में वो सनलाइट पर स्टडी कर रहे थे। उन्होंने एक प्रिज्म का यूज करके लाइट को अलग-अलग कलर्स में तोड़ा। लेकिन हर्शल कुछ और जानना चाहते थे। वो हर कलर का टेम्परेचर नापना चाहते थे। इसलिए उन्होंने थर्मोमीटर्स को लाइट के पैट में रखा। उन्होंने जो देखा वो आश्चर्यजनक था। टेम्परेचर ब्लू से रेड तक बढ़ता गया। लेकिन यहां मजेदार बात यह है कि रेड के आगे थर्मोमीटर का तापमान सबसे ज्यादा था, जहां कोई visible लाइट नहीं थी। हर्शल ने infrared रेडिएशन डिस्कवर कर लिया था। यह हमारी आंखों को दिखाई नहीं देता, लेकिन हम इसे हीट के रूप में फील करते हैं। इस डिस्कवरी ने Electromagnetic Spectrum की एक नई दुनिया खोल दी, जो हम देख सकते हैं उससे कहीं आगे। अब मिलिए जोहान विल्हेल्म रिटर से। 1801 में वो हर्शल की infrared की खोज से बहुत इंस्पायर्ड हुए। अगर रेड के आगे इनविजिबल लाइट है तो क्या वायलेट के आगे भी इनविजिबल लाइट हो सकती है? रिटर जानते थे कि सिल्वर क्लोराइड सनलाइट में आने पर काला हो जाता है। उन्होंने कुछ टेस्ट करने का डिसाइड किया। यह जानते हुए कि सिल्वर क्लोराइड फोटोग्राफिक कागज लाल रोशनी की तुलना में नीली रोशनी में अधिक तेजी से काला हो जाएगा, उन्होंने कागज को वायलेट से परे सनलाइट में उजागर किया। और हुआ भी ऐसा ही, सिल्वर क्लोराइड वाला पेपर स्पेक्ट्रम के वायलेट एंड के आगे सबसे ज्यादा तेजी से डार्क हुआ और ultraviolet रेडिएशन डिस्कवर हो गई। यही हमें सनबर्न करती है, लेकिन इसका यूज इक्विपमेंट को स्टेरिलाइज करने के लिए भी किया जाता है और यह हमारे शरीर में विटामिन डी बनाने के लिए बहुत जरूरी है।
वापस चलते हैं मैक्सवेल और उनके अमेजिंग इक्वेशंस पर। उन्होंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक waves होने का प्रेडिक्शन दिया था, है ना? लेकिन कोई भी उन्हें लैब में क्रिएट नहीं कर पाया था। तब 1887 में हाइनरिक हर्ट्ज आए। उन्होंने एक स्पार्क गैप बनाया। इससे कुछ रिमार्केबल जनरेट हुआ, रेडियो waves. हर्ट्ज ने न केवल इन waves को प्रोड्यूस किया, बल्कि उनकी स्पीड को भी मेजर किया। सोचो क्या, यह लाइट की स्पीड के बहुत करीब थी, जैसा कि मैक्सवेल ने प्रेडिक्ट किया था। यह थियोरेटिकल physics के लिए बहुत बड़ी विक्ट्री थी। यह वायरलेस कम्युनिकेशन के युग की शुरुआत थी। जरा सोचो, रेडियो, टेलीविजन, सेलफोन्स, यह सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक waves को समझने की वजह से पॉसिबल हो पाया। 1895 में विल्हेल्म रंटगन द्वारा X-rays की खोज एक पूरा एक्सीडेंट थी। वो कैथोड रेज के साथ experiment कर रहे थे, तभी उन्होंने कुछ स्ट्रेंज देखा। फ्लोरेसेंट मटेरियल से कोटेड एक स्क्रीन तब भी लाइट अप हो गई जब कैथोड रे ट्यूब को काले कार्डबोर्ड से कवर किया गया था। ये रहस्यमयी रेज ठोस चीजों से होकर गुजर सकती थीं। रंटगन की डिस्कवरी ने मेडिसिन में क्रांति ला दी, जिससे हमें बिना सर्जरी के ह्यूमन बॉडी के अंदर देखने की परमिशन मिली। और फिर 1900 में पॉल विलर्ड ने gamma rays डिस्कवर की, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का सबसे ज्यादा एनर्जेटिक फॉर्म है। ये रेज रेडियो एक्टिव मटेरियल से निकलती हैं और मेडिसिन और एस्ट्रोनॉमी में इनका बहुत इंपॉर्टेंट यूज है। 1914 में अर्नेस्ट रथरफोर्ड ने दिखाया कि gamma rays X rays के सिमिलर हैं, लेकिन उनकी वेवलेंथ बहुत कम होती है, जिससे वो electromagnetic Spectrum के सबसे आखिर में आती है। हम लाइटनिंग स्टॉर्म्स को देखने से बहुत आगे आ गए हैं, है ना? एंशिएंट स्पार्क्स ऑफ वंडर से लेकर इनविजिबल यूनिवर्स को मैनिपुलेट करने तक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का जर्नी ह्यूमन क्यूरियोसिटी और कॉस्मोस को समझने की हमारी कभी न खत्म होने वाली खोज का प्रमाण है। आशा करता हूं आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।